हेलो एवरीवन वेलकम अगेनी लंडरे देतीमन सरकारी स्कूल सिक्षक भरती का एक और नया विग्यापन 28 जुलाई को रिलीज हुआ है जैसे ही मुझे पता लगता है ऑथेंटिक साइट पर जो है एड़डिसमेंट आ चुकी है तो मैं वीडियो बना देती हूँ ताकि एप्लिकेशन समय पर की जा सके इंग्लिस मीडियम स्कूल और हिंधी मीडियम स्कूल में वेकैंसी आई है बहुत सारे सबजेक्ट की है यहाँ पर प्यार्टी की टीजीटी और पीजीटी और अल सबजेक्ट की रहेगी salary जो है यहाँ पर maximum 38,000 तक आप लोगों को मिलने वाली है कोई exam नहीं होगा बस आपका एक demo या interview होगा document verification के साथ आप लोगों को यहाँ selection मिलेगा तो जिला Korea से यह vacancy आई है contractual ways पर vacancy है बट तीन साल की यहाँ पर permanent रहने वाली है उसके बाद यह आगे बढ़ाते हुए जाएंगे स्वामी आत्मानन English Medium School से vacancy है ending date जो है वो 7 अगस्त है तो इसको हम देख लेते open करके यह English Medium विध्याले हैं और इसके बाद जो हम बात करेंगे हिंदी Medium School के तो स्वामी आत्मानन साशकी उत्करष्ट अंग्रे जी माद्याम विध्याले यह जो कोरिया जिला है उसी के अंदर जो है वो कई जगे है जैसे बैकुंट पूर है सोन हत है तो यहाँ हिंदी Medium की भी vacancy है और English Medium School जो है उसकी भी vacancy है ठीक है और subject भी आपको जो है काफी यहाँ पर दिखेंगे यहाँ पर जो है salary भी जो है वो अलग-अलग है हर post के लिए जैसे व्यायाम सिक्षक जो English Medium के हैं तो यहाँ पर 35,400 रुपे है और प्रधाना अध्यापक जो यहाँ पर जो post है पूर्व माध्यम एक साला अंग्रेजी माध्यम के तो यहाँ पर 38,100 रुपे है सहायक सिक्षक यानि PRT के जो English Medium के है Math के लिए यहाँ पर जो post है तो उसके लिए salary जो है यहाँ कितनी है 25,300 है इसके अलावा जो है आप देख सकते हो काफी school है और काफी जो है वो पद है जैसे व्याक्षक है सहायक सिक्षक का समझी आप PRT के लिए ठीक है PRT के लिए और salary जो है वो PRT में जो मिल रही है 25,300 TZT के लिए 35,400 रुपे मिल रही है और PZT के लिए salary 38,100 मिल रही है इसके बाद जो है वो आप देख सकते हैं यह English Medium School है नीचे तक जो है वो आप जाके देखेंगे आप लोगों के सामने जो है वो काफी लंबी list जो हो नजर आएगी तो इसका जो है लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूँगी ताकि आप लोग जो है वो अपने subject की जो है वो देख सकें कि आप TZT में अप्लाई करेंगे PRT में या PZT में व्याक्यता यानि की PZT हो गया और सिक्षक यहां दिया हुआ है यानि की आप TZT के लिए अप्लाई करेंगे और साहय सिक्षक जो है वो है PRT ठीक है उसके बाद जो है वो दूसरा देख लेते हम हिंदी मीडियम वाला तो इसी साइट पर जो है स्वामी आत्मानन सास की उत दिखाई देगी तो यहां पर जो है हिंदी माध्यम ठीक हिंदी मीडियम के जो स्टुडेंट है अप्लाई करना चाते हैं TZT के लिए TZT PZT और PRT के लिए ठीक है तो यहां पर जो है आप देख सकते हैं subject यह देखिए हिंदी माध्यम विध्याले बुडार तो अलग लोगों को notification देखना ही होगा अच्छे से नियूंतम सेक्ष्ण के हरता इनोंने क्या कहा है English Medium School के लिए मैं आप लोगों को इन शॉर्ट में बता देती हूँ यहां आप लोग जो है वो बहुत confuse होंगे यहां पर अगर आप व्याकेता के लिए apply कर रहे हैं तो आपने MA English Medium में और beard ठीक है यह दो चीज़ें जो है वो 50% अंकों के साथ जो है वो आपने MA किया होना चाहिए अंग्रेजी माध्यम में जिस भी subject के लिए आप apply करेंगे उसके बाद जो है अगर आप PZT में apply करेंगे पूर्व माध्यम एक साला इस्तर में आप apply करेंगे तो आपने 50% अंक PRT के लिए सहायक जो सिक्षक है इनकों कहते हैं PRT के लिए तो यहाँ पर भी जो है वो अंग्रेजी माध्यम के पद के लिए जो है आप लोग अप्लाइ करेंगे जितने भी subject होंगे यहाँ पर तो आप 50% अंकों के साथ आपने English Medium में उच्चेतर माध्यम में जानी 12 और जो है वो आप लोगोंने English Medium School से पढ़े होने चाहिए और साथ में जो है DAD, DLAD वगरा होना चाहिए TZT के लिए आप अप्लाइ कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है वो graduation होनी चाहिए plus BAD होना चाहिए और यहाँ कहा गया है graduation में जो है वो आप English Medium में एक subject अप का होना चाहिए जिसके लिए आप अप्लाइ अगर आप पीजी टिकल अप्लाई कर रहे हैं तो आपने में जिस भी सब्जेक्ट में आप लोग फॉर्म डालेंगे तो वहां आपने जो है वो पीजी आपने इंग्लिस मीडियम में होना चाहिए और साथ में बियाड यहां लिखा है चैन प्रक्रिया येतु दिसा निर्देश अंग्रेजी मादम विद्धाले येतु अभ्यरती द्वारा कक्षा 9 से आगे की जो भी संपून कक्षा है वो आपने अंग्रेजी मीडियम स्कूल में पढ़ी होनी चाहिए ठीक है अभी इंग्रेजी मीडियम स्कूल में यदि आप एप्लिकेशन कर रहे हैं तो यहां रजिस्ट्रेशन जो है आप लोगों का साथ अगस्त को होगा आप लोग बिल्कुल समय पर पहुंच जाए जगे है शाष की आदर्स करने उच्चतर मादमिक विद्धाले बैकूंट प लेगी और नेक्स्ट डे जो है दो दिन जो है वो डेमो या साक्षात का रखा जाएगा और इसकी सुचना आप लोगों को अंतिम वरेता सुचिम पता लग जाएगी कि आप लोगों को आठ अगस्त को है आप लोगों का डेमो या साक्षात कर या नो अगस्त को है और बाकी तो जग है जो है यही रहेगी आपकी साश की आदर्स करने उच्चेतर मादमिक विद्याले बैकूंट पूर और यहां रजिस्ट्रेशन के लिए आप लोगों को 16 अगस्त को पहुंचना है ठीक है इसी दिन जो है वो आपके सारे काम हो जाएंगे आप लोगों की अंतिम वरे 31 और मैक्सिमम 35 जो है यहां पर रहनी चाहिए यहां लिखा है कि साथ इस आशन द्वारा समय समय पर आयू सीमा में छूट के प्रापधान लागू रहेंगी उम्र की पुस्टी के लिए तो आप लोगों को 10 की मार्कशीट की जो अंक सूची है उसकी सत्यापित प्रति आव इस आप तो यह में साइट का ओपन हो जाएगा नीचे तक आप आएंगे यहां लिखा है रिक्यूट्मेंट ठीक है आपको इस पर क्लिक करना है यहां पर आप देखिए कौंट्रेक्ट्ट्ट्रेक्ट्ट्मेंट एडवर्टीजमेंट फर स्वामी आत्मानंद इंग्लिस म medium school ठीक है तो दोनों ही advertisement 28 July की हैं अभी दो-तीन दिन पहले की ही यह जो है बात है तो आप application जो है वो समय पर करते हैं salary काफी अच्छी है यहां पर contract पर आप लोगों को तीन साल तक maximum रखा जाएगा उसके बाद यह आगे आप लोगों को बढ़ाते हुए जाएंगे तो चलिए थेंक यू